Good evening student, आज हम लोग organic chemistry के लास्ट वीडियो की तरफ में हैं। ये conversion का 6th हो गया और organic chemistry का 10th lecture है, आज 10वां लेक्चर है। यानी कि करीब करीब हमें लगता है कि ये topic name reaction, statement based question, conversion तो हमने आपके NCERT book का जितना सारा था वो सारा का सारा करवा दिया। आज अमाइन चैप्टर का कुछ एक conversion पार्ट बचा हुआ है, उसको हम लोग कंप्लीट कर लेते हैं। देखते हैं इसमें ये एक्सरसाइज का 13.5 का फर्स्ट क्वेश्चन है, how will you convert ethanoic acid into methanamine. Ethanoic acid यानी CH3COOH है और इसे कन्वर्ट करना है मीथेनामाइन में, यानी CH3NH2। अब आप याद करो, यहाँ कार्बोक्सिलिक एसिड में 2 कार्बन है और अमाइन में 1 है, यानी कार्बन एटम को कम करना है। तो यहाँ यूज करना होगा हम लोगों को हॉफमैन ब्रोमामाइड डिग्रेडेशन रिएक्शन। तो पहले कार्बोक्सिलिक एसिड को अमाइड में कन्वर्ट करेंगे, फिर Hofmann bromamide degradation reaction. Ethanoic acid का रिएक्शन जब अमोनिया के साथ में करा रहे हैं, इथेनोइक एसिड का CH3COOH ethanoic acid, इनका अमोनिया के साथ कराते हैं तो पहले अमोनियम साल्ट का फॉर्मेशन होता है और फिर ये H2O release करता है और उस कंडीशन में अमाइड में कन्वर्ट करता है। दोनों स्टेप को एक साथ कंबाइन करके लिखते हैं। Then it will result the formation of CH3CONH2, ethanamide का फॉर्मेशन हुआ। और अब इनका हॉफमैन ब्रोमामाइड डिग्रेडेशन रिएक्शन यानी Br2 और KOH के साथ रिएक्शन करा देंगे, एक कार्बन एटम हट जाएगा, यानी CH3NH2 का फॉर्मेशन। तो ammonium salt of carboxylic acid फिर से हीट करने पर H2O release करता है, इसलिए इसे हम लोग यहाँ से यहाँ डायरेक्ट लिखें, दो स्टेप की जगह पर वन स्टेप में। आप बुक वगैरह में भी देखेंगे तो वहाँ पर भी ये यूज किया, लेकिन जानकारी होना चाहिए कि कितने स्टेप में ये पूरा हुआ है। ये 13.5 का फर्स्ट क्वेश्चन कंप्लीट हो गया। अब आते हैं हम लोग सेकंड क्वेश्चन में। हेक्सेन नाइट्राइल को पेंटेन 1 अमाइन में कन्वर्ट करना है। तो हेक्सेन में 6 कार्बन एटम हो गए, पेंटेन 1 अमाइन में 5 कार्बन एटम है, यानी कि यहाँ पर भी हॉफमैन ब्रोमामाइड डिग्रेडेशन रिएक्शन होगा, लेकिन नाइट्राइल को पहले कन्वर्ट करना होगा अमाइड में। तो नाइट्राइल को पहले कन्वर्ट कर दो कार्बोक्सिलिक एसिड में, और कार्बोक्सिलिक एसिड से अमाइड बनाएंगे तो पहले वाले क्वेश्चन के बराबर का होगा। देखिए कैसे ये कन्वर्ट करेगा। हेक्सेन नाइट्राइल ये हो गया, CH3 CH2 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 1 2 3 4 5 और ये CN, इसे कन्वर्ट करना है पेंटेन 1 अमाइन में, CH3 CH2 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 1 2 3 4, एक और कार्बन और यहाँ पर NH2 amine में कन्वर्ट करते हैं इसे। देखो CH3 CH2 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 1 2 3 4 5, यहाँ CN, इनका एसिडिक हाइड्रोलिसिस करा दीजिए। एसिडिक हाइड्रोलिसिस यानी H3O+, ये कन्वर्ट कर जाएगा कार्बोक्सिलिक एसिड में, क्योंकि CH2 1 2 3 4 times repeat हो रहा है। आप इसे बॉक्स में भी करके लिख सकते हैं, यानी CH2 4, यहाँ हो गया COOH। अब इनका रिएक्शन करा दो अमोनिया के साथ, excess amount of ammonia amide में कन्वर्ट कर जाएगा, यानी CH3 CH2 4 और यहाँ CONH2। और फिर जब इनका हॉफमैन ब्रोमामाइड डिग्रेडेशन रिएक्शन करा देंगे, यानी Br2 and KOH के साथ में, तो ये पार्ट बाहर निकल जाएगा, यानी CH3 CH2 4 और यहाँ पर यानी ऊपर वाला स्ट्रक्चर है, यहाँ CH2 4 लिखे हैं, 1 2 3 4, 4 टाइम्स रिपीट हो रहा है, इस वजह से इसे लिखा गया है। तो इसमें आप कन्वर्ट कर लेंगे। ये 13.5 का क्वेश्चन नंबर 2 हो गया। आगे बढ़ते हैं। थर्ड क्वेश्चन है methanol to ethanoic acid. Methanol में एक कार्बन एटम बढ़ा देना है, यानी कि इथेनोइक एसिड में कन्वर्ट करना है। तो अभी हम लोग पढ़े कि नाइट्राइल का एसिडिक हाइड्रोलिसिस कराते हैं तो वो कार्बोक्सिलिक एसिड में कन्वर्ट करता है। वही कंसेप्ट यहाँ पर भी हम लोग को यूज करना पड़ेगा। मीथेनॉल यानी CH3OH, इनका रिएक्शन करा दो थायोनिल क्लोराइड से, इसे हैलोजन में कन्वर्ट करें अल्काइल हैलाइड में, CH3Cl। अब इनका रिएक्शन करा दीजिए KCN के साथ में, potassium cyanide, it will result the formation of CH3CN। और अब अगर इनका एसिडिक हाइड्रोलिसिस करा देते हैं तो ये कन्वर्ट कर जाएगा CH3COOH में, यानी इथेनोइक एसिड। उम्मीद करते हैं कि ये conversion आपका कंप्लीट हो गया होगा, समझ में आया होगा। नाइट्राइल में कन्वर्ट किए तो एक कार्बन एटम बढ़ गया, कार्बन एटम के नंबर को कम करना है तो अमाइड में से हॉफमैन ब्रोमामाइड डिग्रेडेशन रिएक्शन करा देंगे। आगे बढ़ते हैं।
थर्ड क्वेश्चन आया है जिसमें इथेनामाइन को कन्वर्ट करना है मीथेनामाइन में, यानी यहाँ पर भी हॉफमैन ब्रोमामाइड डिग्रेडेशन रिएक्शन आएगा। तो पहले इसको तो अमाइड में कन्वर्ट करना होगा, इथेनामाइन को इथेनामाइड में कन्वर्ट करना होगा। ये प्रोसेस थोड़ा सा लंबा जाएगा, देखिएगा किस तरीके से हो। इथेनामाइन है CH3 CH2 NH2, ये इथेनामाइन, इनका नाइट्रस एसिड से रिएक्शन करा दो HNO2 से। क्योंकि एलिफैटिक अमाइन है तो एलिफैटिक अमाइन इजीली हाइड्रोलाइज हो जाता है अल्कोहल में, यानी बनेगा डाइजोनियम साल्ट और डाइजोनियम साल्ट अल्कोहल में कन्वर्ट कर जाएगा। और वहीं अगर एरोमेटिक रहता अमाइन तो ये इंपॉर्टेंट बेंजीन डाइजोनियम साल्ट का फॉर्मेशन, और यहाँ एलिफैटिक डाइजोनियम साल्ट बन रहा है, ये हाइड्रोलाइज हो जाएगा and it will result the formation of ethanol CH3 CH2OH। अब ये प्राइमरी अल्कोहल है, याद कीजिए प्राइमरी अल्कोहल का ऑक्सीडेशन कराते हैं तो ये स्ट्रॉन्ग ऑक्सीडाइजिंग एजेंट के प्रेजेंस में डायरेक्टली ऑक्सीडाइज हो जाता है कार्बोक्सिलिक एसिड में। तो K2Cr2O7 का यूज कर दो, ऑक्सीडेशन करा देते हैं इनका, K2Cr2O7, it will result the formation of ethanoic acid CH3COOH। अब इनका एक्सेस अमाउंट ऑफ अमोनिया के साथ रिएक्शन कराते हैं, एक्सेस अमाउंट में, तो पहले अमोनियम साल्ट और फिर वाटर लूज कर ये कन्वर्ट कर जाएगा अमाइड में, यानी ये कन्वर्ट कर गया CH3CONH2 यानी इथेनामाइड। अब इनका हॉफमैन ब्रोमामाइड डिग्रेडेशन रिएक्शन यानी Br2 in the presence of KOH, it will result the formation of methanamine यानी CH3NH2। जो आपके पास में ऑप्शन है, जो रिसोर्सेज हैं, उसी को यूज करके वहां तक पहुंचना है। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ में बढ़ते हैं। फिफ्थ है ethanoic acid into propanoic acid. यहाँ पर भी देखो एक कार्बन एटम बढ़ा है, तो अभी जैसे हम लोग यूज किए हैं मीथेनॉल को कन्वर्ट किए इथेनोइक एसिड में, वैसे ही यहाँ पर इथेनोइक एसिड को कन्वर्ट करना है प्रोपेनोइक एसिड में। देखो किस तरीके से किया जा सकता है। इथेनोइक एसिड यानी CH3COOH, इन्हें रिड्यूस कर दो, तो स्ट्रॉन्गेस्ट रिड्यूसिंग एजेंट यूज करना पड़ेगा, lithium aluminium hydride. Lithium aluminium hydride use किए तो ये कन्वर्ट कर गया CH3CH2OH में। अब एक कार्बन एटम बढ़ाना है तो इसलिए पहले इनका रिएक्शन करा दो SOCl2 के साथ में, ये कन्वर्ट कर जाएगा CH3CH2Cl।
अब इनका रिएक्शन करा देते हैं KCN के साथ में। अब याद करो Cl को हटाकर क्या जुड़ जाएगा, CN, यानी CH3 CH2 CN। और इनका अब एसिडिक हाइड्रोलिसिस करा दीजिए, H3O plus, then it converted into carboxylic acid, CH3 CH2 COOH। देखो ये कन्वर्ट कर गया इथेनॉल से प्रोपेनोइक एसिड। तो बस वैसे ही करना है, एक एक स्टेप जो आगे की तरफ में बढ़ते जाना है। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ आते हैं। नेक्स्ट है मिथेनामाइन इंटू इथेनामाइन। अब यहाँ पर भी मिथेनामाइन है, अब एक कार्बन एटम इसमें ऐड करना है। अभी जैसे हम लोग यूज किए थे वैसे ही यहाँ पर भी करेंगे। मिथेनामाइन है, मिथेनामाइन यानी CH3NH2। देखो अगर इनका रिएक्शन नाइट्रस एसिड से करा देते हैं HNO2 या NaNO2 plus HCl ले सकते हो, दोनों में से कोई। ये कन्वर्ट कर गया CH3OH में। अब 1 2 भी यूज करो, जब दिमाग में बैठ गया है तो पहले थायोनिल क्लोराइड से और फिर इनका रिएक्शन KCN के साथ में करा देते हैं। अब देखिए कन्वर्ट कर गया CH3CN में। अब CH3CN का रिडक्शन करा दीजिए आप, लिथियम एल्युमिनियम हाइड्राइड सिंपल, ये कन्वर्ट कर जाएगा CH3 CH2 और NH2 में, यानी कि इथेनामाइन। ये हो गया कंप्लीट। तो जो यूज कर रहे हैं वही बार बार आ रहा है, देख रहे हो एक ही मेथड जो है वो बार बार रिपीट हो रहा है। जब मिथेनामाइन को इथेनामाइन में कन्वर्ट कर दिए तो ब्यूटेनामाइन को पेंटेनामाइन में भी कन्वर्ट कर सकते हैं, सेम कंसेप्ट यही अप्लाई होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है nitromethane into dimethyl amine. Nitromethane यानी CH3NO2 है, इनका हाइड्रोजनेशन करा दो in the presence of nickel, platinum और पैलेडियम। लिथियम एल्युमिनियम हाइड्राइड भी यूज कर सकते थे। ये कन्वर्ट कर गया CH3NH2। अब इनका रिएक्शन करा दीजिए अल्काइल हैलाइड के साथ, CH3Cl के साथ। देखो तो क्या बन जाएगा, CH3NH और यहाँ पर यानी कि N methyl dimethyl amine भी कर सकते हैं इसको, दो दो मिथाइल ग्रुप लगा हुआ है NH के साथ में, तो डाईमिथाइल अमाइन कॉमन नेम हो गया, N methyl methanamine ये इसका आईयूपैक नेम हो गया, तो ये कंपाउंड ये बना। आगे propanoic acid into ethanoic acid. अभी देखो हम लोग इथेनोइक को प्रोपेनोइक में कन्वर्ट किए और ये उसका उल्टा हो गया। अब प्रोपेनोइक को कन्वर्ट करना है इथेनोइक में, यानी कि कार्बन एटम के नंबर को क्या करना है, कम करना है, यानी उस वाले पार्ट में जाना। देखो कैसे कम करेंगे। प्रोपेनोइक एसिड है यानी CH3 CH2 COOH, अब क्या करो, आप इनका एक्सेस अमाउंट ऑफ अमोनिया से रिएक्शन करा दीजिए, एक्सेस अमाइड में कन्वर्ट कर जाएगा, CH3 CH2 CO NH2 amide में कन्वर्ट किया। अब इनका हॉफमैन ब्रोमामाइड डिग्रेडेशन रिएक्शन कराओ, Br2 and KOH, ये कन्वर्ट कर जाएगा CH3 CH2 NH2, ethanamine में कन्वर्ट किया। अब इथेनामाइन में इनका आप नाइट्रस एसिड से रिएक्शन करा दीजिए HNO2 से, अभी हम लोग लिखे हैं उसी को यूज कर रहे हैं, तो ये कन्वर्ट कर जाएगा इथेनॉल में, और जब इथेनॉल को ऑक्सीडाइज करेंगे K2Cr2O7, तो यहाँ ये कन्वर्ट कर जाएगा इथेनोइक एसिड में, यानी CH3C। तो रास्ता और भी है, ऑप्शन और भी है, बुक वगैरह में देखोगे तो और भी दूसरे मेथड का इस्तेमाल किया गया है, लेकिन हम वही कोशिश कर रहे हैं कि जो एक जगह पर सीखे हैं उसी कंसेप्ट को फिर दूसरी जगह पर भी यूटिलाइज करें। ये वीडियो तब आपके लिए हेल्पफुल होगा जब आप conversion के फर्स्ट से लेकर के लास्ट तक आप जा रहे हैं। अचानक आप यूज करोगे कि यहीं से देखना स्टार्ट किए तो पहले वाला पार्ट तो दिमाग में आया नहीं है, तो फिर बनेगा नहीं, यानी कि समझ में नहीं आएगा, तो इसलिए सीक्वेंस में लेकर के चलो। आगे बढ़ते हैं। ये क्वेश्चन नंबर 8 था। अभी हम लोग 13.5 एक्सरसाइज का क्वेश्चन बना रहे थे conversion से रिलेटेड। अब एक्सरसाइज 13.8 का conversion बनाते हैं उसी का। देखिए इसमें फर्स्ट क्वेश्चन है, नाइट्रोबेंजीन को बेंजोइक एसिड में कन्वर्ट करना है। नाइट्रो को NO2 को कन्वर्ट करना है बेंजोइक एसिड, यानी कि COOH में कन्वर्ट करना है यहाँ पर। तो इसे इसमें कन्वर्ट करना है। देखिए किस तरीके से हम लोग कर सकते हैं। ये नाइट्रोबेंजीन है NO2, इसका हाइड्रोजिनेशन करा दो, हाइड्रोजिनेशन करा दिए। कैटलिस्ट निकेल, प्लैटिनम, पैलेडियम इनका इस्तेमाल कर सकते हैं। ये NH2 में कन्वर्ट कर गया। अब इन्हें आप बेंजीन डायजोनियम क्लोराइड में कन्वर्ट करो, NaNO2 plus HCl, HNO2 भी डायरेक्ट आप लिख सकते हैं। ये कन्वर्ट कर गया बेंजीन डायजोनियम क्लोराइड में, N2Cl। अब याद करो इसका CuCN या KCN के साथ में रिएक्शन कराएंगे तो ये साइनाइड में कन्वर्ट कर जाएगा।
KCN से रिएक्शन करा दिए, CuCN से भी करा सकते हैं, ये कन्वर्ट कर गया CN में। और अब जब इनका हाइड्रोलिसिस करा देंगे, एसिडिक हाइड्रोलिसिस, H+ और H2O भी कई जगह पर आप देखोगे, पहले ही बता चुके हैं, दोनों का मतलब एक ही निकलता है। It will result the formation of benzoic, यानी कि COOH में कन्वर्ट कर गया। फर्स्ट क्वेश्चन कंप्लीट हो गया। नेक्स्ट है बेंजीन इनटू मेटाब्रोमोफिनॉल। मेटाब्रोमोफिनॉल, फिनॉल का हाइड्रोक्सिल ग्रुप ऑर्थो और पारा डायरेक्टिंग का है, और यहाँ आपको कन्वर्ट करना है मेटा में, तो ये भी ध्यान रखना होगा आपको। अब मेटा डायरेक्टिंग कौन कौन हो सकता है? मेटा डायरेक्टिंग में कार्बोक्सिलिक ग्रुप हो सकता है, अल्डिहाइडिक ग्रुप हो सकता है, ये सभी प्रेजेंट होंगे तभी वो मेटा डायरेक्टिंग का होगा। बेंजीन है, बेंजीन, इनका नाइट्रेशन करा दीजिए, HNO3 in the presence of concentrated sulphuric acid का नाइट्रेशन हो गया, NO2। अब ये मेटा डायरेक्टिंग नेचर का है। अब इनका ब्रोमीन से ब्रोमिनेशन कराओगे, अब ये मेटा पर जाकर के जुड़ेगा, यानी NO2 और ये Br, क्योंकि इलेक्ट्रॉन विड्रॉइंग है, चेन से विड्रॉ करेगा। अब इस Br में कन्वर्ट किया, अब इस NO2 को NH2 में कन्वर्ट करो। कई मेथड पढ़े हैं, Sn plus HCl से भी होता है ये कन्वर्ट, तो यहाँ पर ये कन्वर्ट कर जाएगा NH2 में और यहाँ आ गया। अब इसे डाइजोनियम साल्ट में कन्वर्ट कर दो, NaNO2 plus HCl, benzene diazonium chloride हो गया, N2Cl plus minus, यहाँ Br है। अब इनको याद करो। नेक्स्ट है benzoic acid to aniline. Benzoic acid का COOH को हटाकर उसकी जगह पर एनिलीन ऐड करना है, यानी कि NH2 add करना है। देखो कैसे हो सकता है। बेंजोइक एसिड COOH जो पहले पढ़ चुके हैं उसी कंसेप्ट को यूज करो। देखो तो अगर excess amount of ammonia use करते हैं तो अमाइड में कन्वर्ट कर जाएगा ये एक्सेस, यहाँ से आपका बाहर निकलेगा H2O।
अमाइड में कन्वर्ट करेगा, यानी CONH2। अब इस CO group को बाहर निकाल दो, हॉफमैन ब्रोमामाइड डिग्रेडेशन रिएक्शन, यानी Br2 और KOH, CO बाहर निकलेगा और इसकी जगह पर आ गया NH2। Benzoic acid को कन्वर्ट करना था एनिलीन में, तो इस तरीके से कन्वर्ट कर सकते हैं। आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन है aniline to 2,4,6 tribromo fluorobenzene, tribromofluorobenzene. देखिए यहाँ एनिलीन यानी NH2, step by step जब इनका ब्रोमीन वाटर से कराएंगे, एक्वस सॉल्यूशन ऑफ ब्रोमीन, तो याद कीजिए तीनों पोजीशन पर जाकर के जुड़ेगा हाई रिएक्टिविटी की वजह से, NH2 2 4 और ये 6। अब यहाँ पर अब इन्हें कन्वर्ट करना है फ्लोरो में, NaNO2 plus HCl, ये कन्वर्ट कर जाएगा बेंजीन डायजोनियम क्लोराइड में, यानी कि NH2 group diazonium group में कन्वर्ट कर गया, ब्रोमीन जैसे है वैसे ही यहाँ पर भी रहेगा, Br। अब इसे फ्लोरीन में कन्वर्ट करना है, याद करो डायजोनियम साल्ट का जो लास्ट वाले क्लास में बताए हैं रिएक्शन में, तो N2Cl HBF4 के साथ में रिएक्शन कराते हैं तो दो स्टेप में जाकर के ये फ्लोरीन में कन्वर्ट कर जाता है। अब इनका रिएक्शन करा देंगे HBF4 के साथ में, तो N2Cl को हटाकर इसकी जगह पर फ्लोरीन जुड़ जाएगा, फ्लोरीन Br Br और Br। देखो तो क्या बनाना था, 2,4,6 ट्राइब्रोमो, 2,4,6 ट्राइब्रोमो फ्लोरोबेंजीन, यानी इसका फॉर्मेशन हो गया। आगे 14 benzyl chloride to 2 phenyl ethanamine, benzyl chloride, benzyl chloride, benzylic group यानी कि CH2Cl है, 2 फिनाइल इथेनामाइन यानी कि NH2 group भी ऐड करना है और 2 कार्बन एटम होना है। अब इसका रिएक्शन करा देंगे हम लोग KCN के साथ में, तो Cl की जगह पर CN आ जाएगा, यानी यहाँ आ गया CH2 और ये CN। अब इनका रिडक्शन करा दो आप, कैटालिटिक हाइड्रोजिनेशन भी करा सकते हैं, लिथियम एल्युमिनियम हाइड्राइड भी यूज कर सकते हैं। जब इनके साथ में रिएक्शन कराएंगे CH2, CH2 और NH2, देखो तो नेमिंग करके 1 2 2 पर फिनाइल है तो 2 फिनाइल, 2 कार्बन एटम और एक अमाइन यानी इथेनामाइन, 2 फिनाइल इथेनामाइन। आगे नेक्स्ट क्वेश्चन है क्लोरोबेंजीन टू पाराक्लोरोएनिलीन। क्लोरोबेंजीन से एनिलीन बनाना है, पाराक्लोरोएनिलीन। देखते हैं कैसे बनेगा ये। क्लोरोबेंजीन है, इनका नाइट्रेशन कराइए, नाइट्रेशन यानी HNO3 in the presence of H2SO4, ortho और पारा दोनों बनेगा, मेजर प्रोडक्ट पारा बनता है, तो रिएक्शन में हम लोग पारा को लेकर के चलेंगे। ये कन्वर्ट कर गया NO2 में, अब NO2 को कन्वर्ट करना है NH2 में, इसको रिड्यूस्ड करा दीजिए, Sn plus HCl, Fe plus HCl, या नहीं तो आप हाइड्रोजनेशन भी करा सकते हो, यानी Cl और इस जगह पर ये कन्वर्ट कर गया N। देखो तो पारा क्लोरो एनिलीन, तो एनिलीन ये हो गया और इसके रिस्पेक्ट में ये पारा पोजीशन पर है तो पारा क्लोरो एनिलीन हुआ। बिल्कुल एकदम सिंपल रिएक्शन था, जो पढ़े हैं आप उसी को यूटिलाइज करो, वैसे ही सोचो आप। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ में आते हैं। 13.8 का ये क्वेश्चन नंबर 7 है। इसमें एनिलीन को कन्वर्ट करना है पारा ब्रोमो एनिलीन, पारा पर लगाना है यानी एक ही लगाना है। अब याद करो आप, अभी हम लोग पढ़े भी थे कि अगर ब्रोमीन वाटर के साथ में रिएक्शन कराते हैं तो ऑर्थो और पारा दोनों पोजीशन पर रखता है and it give white precipitate of 2,4,6 tribromo aniline. और अगर मोनोब्रोमिनेशन कराना है तो NH2 के रिएक्टिविटी को रिड्यूस करते हैं। ये हम लोग already chemical properties of aniline में पढ़ चुके हैं, आप कॉपी पलट के देखिएगा वहाँ पर भी नजर आएगा, वीडियो भी देखिएगा अमाइन का, वहाँ पर भी आपको नजर आएगा। तो उसमें कन्वर्ट करना है तो उसी रिएक्शन को यहाँ रिपीट करेंगे हम लोग। एनिलीन NH2, इनका रिएक्शन कराएंगे एसिटिक अनहाइड्राइड से, यानी CH3CO whole twice O, ये फॉर्मेशन करेगा कॉरस्पॉन्डिंग अमाइड का NHCOCH3। अब इनका ब्रोमिनेशन करा दीजिए, ब्रोमीन के साथ reaction in the presence of ethanoic acid होता है, एसिटिक एसिड। अब पारा पोजीशन पर जाकर जुड़ेगा और इसी तरीके से रहेगा NHCOCH3 और यहाँ Br। अब इनका हाइड्रोलिसिस करा दो, एसिडिक हाइड्रोलिसिस, H3O plus, ये कन्वर्ट कर जाएगा NH2 में, और ये पार्ट आ गया आपका Br, यानी जो रिक्वायरमेंट था वो फुलफिल हो गया। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ में आते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है बेंजामाइड को टॉलिन में कन्वर्ट करना है, यानी कि बेंजीन के साथ में CONH2 है, इसे हटाकर इसे हम लोग को CH3 में कन्वर्ट करना है, यानी कि CONH2 वाले ग्रुप को हटा देना है। देखिए कैसे को टॉलिन में कन्वर्ट करना है, बेंजामाइड यानी CONH2, इनका हाइड्रोलिसिस करा दो आप, एसिडिक हाइड्रोलिसिस, ये कन्वर्ट कर जाएगा बेंजोइक एसिड में, यानी COOH में। अब यहाँ से आप इसके कार्बोनिल ग्रुप को रिमूव कर दीजिए, sodium hydroxide and calcium oxide, decarboxylation reaction होगा, यानी ये कन्वर्ट कर गया बेंजीन में। और अब आप इस बेंजीन का अल्काइलेशन करा दो, Friedel Craft alkylation reaction, CH3Cl in the presence of anhydrous aluminium chloride AlCl3। अब बेंजीन में CH3 group add हो गया, यानी मिथाइल बेंजीन, इसका मतलब टॉलिन में ये कन्वर्ट कर गया। तो कार्बोनिल डीकार्बोजाइलेशन ग्रुप है वो बाहर निकल गया। आगे बढ़ते हैं हम लोग। ये दो पार्ट में भी हो सकता है, जैसे याद करो ना, when sodium salt of carboxylic acid NaOH Na use करेंगे तो पहले ये कंबाइन करके सोडियम जुड़ जाएगा। मीथेन का प्रिपरेशन याद करो, CH3COONa, तो अगर CH3COOH का रिएक्शन आप NaOH के साथ करा देते हैं तो इथेनोइक एसिड NaOH के साथ रिएक्शन कर सोडियम इथेनोएट का फॉर्मेशन करेगा, यानी कि दो स्टेप में रिएक्शन पूरा हो रहा है। इस जगह पर आप कंफ्यूज मत कर जाना कि ये डायरेक्ट कैसे हुआ। इसको अगर हम लोग देखें, ब्रेक करके देखें, तो यहाँ पर जब आप इनका रिएक्शन करा रहे हैं COOH का NaOH यानी कि बेस के साथ में, ये एसिड है और ये बेस है, तो ये पहले फॉर्मेशन करेगा साल्ट का, यानी यहाँ बन गया COON। और अब आप याद करो कि इनका रिएक्शन सोडा लाइम के साथ में करा रहे हैं, NaOH plus CaO, तो ये पूरा पार्ट निकल जाता है बाहर Na2CO3 के फॉर्म में। यही दो स्टेप के बजाय यहाँ पर एक स्टेप में लिखा गया है, क्योंकि यही केमिकल सब्सटेंस तो यहाँ पर यूज किया गया है। ये कंफ्यूज मत कीजिए। आगे बढ़ते हैं, ये लास्ट क्वेश्चन है। एनिलीन को कन्वर्ट करना है बेंजाइल अल्कोहल में, एनिलीन यानी कि NH2 को, इसको बेंजाइल अल्कोहल में कन्वर्ट करना है। देखो एनिलीन NH2 है, इन्हें बेंजाइल अल्कोहल में कन्वर्ट करना है। आप ऐसा भी कर सकते हो, इनका नाइट्रस एसिड से रिएक्शन करा दीजिए, NaNO2 plus HCl, ये फॉर्मेशन कर लेगा बेंजीन डायजोनियम क्लोराइड का, यानी N2। अब आप इनका रिएक्शन करा दो H3PO2 या C2H5OH के साथ में, C2H5OH के साथ में N2Cl part बाहर निकल जाएगा। फॉर्मेशन किसका हो गया, बेंजीन का। अब इसका Friedel Craft alkylation reaction, CH3Cl in the presence of anhydrous aluminium chloride AlCl3। अब बेंजीन के साथ में अल्काइल ग्रुप ऐड हो जाएगा, यानी यहाँ आ गया CH3। अब इनका आप क्लोरीनेशन करा दो in the presence of sunlight, क्योंकि अगर डार्क में कराएंगे तो बेंजीन रिंग में जुड़ जाएगा। तो यहाँ ये फॉर्मेशन हो गया CH2Cl का, CH2Cl। अब इनका रिएक्शन करा दीजिए NaOH aqueous solution से, it will result the formation of benzyl alcohol, यानी CH2 यहाँ पर। और दूसरा मेथड भी हो सकता है, इतना बताया जैसे जो हमारा पढ़ा हुआ है उसके अनुसार से आप और भी देखिए, साइड बुक का भी सॉल्यूशन देखिए, अगर लगता है कि हाँ शॉर्ट क्या फिजिबल है तो आप उसको भी इस्तेमाल कर सकते हैं। मेरा पर्पस ये भी था कि जो पीछे का रिएक्शन है वो भी दिमाग में आता जाए। जैसे ये यहाँ पर याद करो, अगर डार्क में रिएक्शन कराते हैं तो बेंजीन रिंग में चला जाएगा, इलेक्ट्रोफिलिक सब्स्टिट्यूशन रिएक्शन। ऊपर में सनलाइट के प्रेजेंस में कराते हैं तो फ्री रेडिकल हेलोजिनेशन रिएक्शन। तो ये दोनों पार्ट में आपको यूज जहाँ पे जो करना होगा वो करोगे। ये ऑर्गेनिक अब आज यहाँ पे एंड कर रहे हैं हम लोग, और अगले क्लास से जो वीडियो मिलेगा, अगला वीडियो जो मिलेगा वो फिजिकल केमिस्ट्री का होगा, और फिजिकल केमिस्ट्री के सॉल्यूशन वाले पार्ट का कुछ इंपॉर्टेंट टॉपिक करेंगे। लेकिन तब तक आप इसको कंप्लीट कर लीजिए, पेंडिंग वर्क रखेंगे, लास्ट मोमेंट में आपका वर्कलोड बढ़ जाएगा। आज यहीं तक, thank you.
Thanks for watching this video.